केवल चार दिन बचे हैं, अब सोच रहे हैं पशु परिचर के एग्ज़ाम के लिए धड़कनें तेज हो रही है। तो साथियों, ये वीडियो आपको एग्ज़ाम के अंदर निश्चित तौर पे हेल्प करेगा। इस वीडियो को अंत तक देखिएगा या अभी से स्किप कर लीजिएगा, क्योंकि अधूरा ज्ञान हमेशा खतरनाक होते हैं। मैं आपको यहाँ पर कुछ स्टेप्स बताऊंगा जिनके माध्यम से आप अपने स्कोर के अंदर एटलीस्ट टेन मार्क्स का इंक्रीजमेंट देखने को मिलेगा। तो एक बेहतर रणनीति किसी भी युद्ध के अंदर विजय का कारण बनती है। बिना रणनीति लक्ष्य सिर्फ सपना है। यदि आपका सपना भी है इस एग्जाम को क्रैक करना तो बात को ढंग से सुनिएगा। पशु परिचर के एग्जाम के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ है कि आप लोग अपना रिवीजन करें। जो पढ़ लिया गया है उसी का बार बार रिवीजन करें। पहला स्टेप है रिवीजन पे फोकस करें। और इसके अलावा यदि मैं आपके साथ बात करूं, तिरानवे परसेंट लोगों ने अभी तक भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया। आप सबसे मैं इल्तिजा करता हूं कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा टेस्ट सीरीज एप्लीकेशन में अवेलेबल है, Pratigya Classes Jodhpur का एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा। पहला आपको क्या करना है, रिवीजन करना है। इसके अलावा जो शॉर्ट नोट्स आपके पास तैयार है उन्हीं को बार बार पढ़ना है। इसके अलावा आपको करंट अफेयर्स को थोड़ा सा वापस देख लेना है, जिसके अंदर मुख्य रूप से आपके ओलंपिक, सभी प्रकार के खेल आयोजन, इन सभी के संदर्भ में पढ़ लीजिएगा। और साथ ही साथ में करंट अफेयर के अंदर राजस्थान के अंदर नए जो नियुक्तियां हुई है, नए प्रकार के जो लोग बने हैं अक्टूबर तक के, वो आपको याद कर लेने हैं। करंट अफेयर्स को अच्छे से आपको वापस कर लेना है। राजस्थान जीके के अंदर जो आपके जितने भी सब चीज़ें हैं जिनके शॉर्ट शॉर्ट नोट्स हैं, वो यदि आपके पास नहीं है तो हमारे एप्लीकेशन में अवेलेबल है, उनको सरसरी निगाहों से देखते रहना है। ये आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है राजस्थान जीके। इसके अलावा जो पशुपालन है, इसके अंदर तो देखो भाई साहब, हमारे जो सीआर सर है वो आपके छः से नौ महा मैराथन क्लासेस ले रहे हैं। उनको आप ढंग से देखोगे और चीज़ों के ऊपर फोकस करोगे तो पशुपालन आपका बेड़ा पार हो जाएगा। आपके पास जितने भी सवाल आएंगे अस्सी से पिचासी परसेंट तो आप खेलते खेलते कर लेंगे। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना है, पशुपालन को विशेष रूप से ध्यान रखना है। साइंस के अंदर विशेष रूप से आपको बायोलॉजी के ऊपर फोकस करना है। बायोलॉजी की क्लासेज अभी हमारे यूट्यूब पे चल रही है, क्योंकि फिजिक्स और केमिस्ट्री के बहुत कम चैप्टर आपको दिए गए हैं, तो साइंस की क्लासेज को आपको अच्छे से लेना है, बढ़िया तरीके से कवर अप कर लेना है। यानी कि अपन को मोटा मोटी तौर पे गणित के फॉर्मूलाज को बार बार अब दोहराना है। मान लीजिए आप लोग जो भी पढ़ रहे हैं उन सभी के फॉर्मूलाज आपको याद होने चाहिए, शॉर्ट ट्रिक्स आपको थोड़ा सा दिमाग में रहना चाहिए। सवालों के अंदर अटेम्प्ट करते समय भी आपको ध्यान रखना है, जो सब्जेक्ट आपका फेवरेट है वहां से आप शुरू करें। जैसे मान लीजिए गणित नहीं आता तो शुरुआत गणित से नहीं करनी है, क्योंकि मनोविज्ञान कहता है कि कई बार कई सारे ऐसे निर्णय होते हैं जो शुरुआती दौर के वो अपने मस्तिष्क के ऊपर गहरा प्रभाव छोड़ते हैं। और यदि शुरुआत के पाँच सात सवालों के अंदर आपको असहजता महसूस हुई तो वहाँ पर दिक्कत हो सकता है। कई बार अपन क्रिकेट के मैच में नहीं देखते, शुरुआत के अंदर बॉल क्रिकेटर को पता ही नहीं चलती है, अल्टीमेटली बीस तीस रन बना के आउट हो जाता है। यदि शतक बनाना है तो आपकी लक्ष्य के ऊपर नजरें होनी चाहिए, आपके पास एक बेहतर रणनीति होनी चाहिए। हजारों ऐसे युद्ध की कहानियां सुनी होगी जहां पर कई ऐसे बड़े राजा हुए जिनके पास छोटी सेना थी, परंतु वो बड़े लश्कर से भिड़कर उनके सामने विजयी पताका को फहराने के अंदर सफल रहे। तो सब कुछ खेल किसका है? मन के हारे हार, मन के जीते जीत। यदि आपने सोच लिया तो आपको जीत से कोई रोक नहीं सकता है। इसीलिए विशेष रूप से रिवीजन, इसके अलावा करंट अफेयर्स को भी थोड़ा सा ध्यान देना है, मस्तिष्क को शांत रखने का प्रयास करना है, छः से सात घंटे सोना है और रोज एक मॉक टेस्ट अभी भी देना है। छः से सात घंटे सोना है। और मान लीजिए आपका दिन को एग्जाम है तो दिन का जो नींद लेने की आदत है उसको छोड़ दीजिए। सुबह एग्जाम है तो जल्दी उठने की आदत तीन चार दिन के अंदर डालिए ताकि आपका ब्रेन सुबह से ही एक्टिव मोड के अंदर आ जाए। मशीन है एक तरह की ब्रेन भी, उसको जितना अच्छे से काम लोगे उतना बेहतर तरीके से काम करेगा। इसीलिए उस मशीन को टाइम पे एक्टिवेट कीजिए। कई बार क्या होता है कि मान लीजिए तीन चार सवाल आपको एग्जाम में नहीं आ रहे हैं तो वहाँ पर बिल्कुल आपको चिंताग्रस्त होने की आवश्यकता नहीं है। कई बार क्या होता है, चीज़ें वापस लौट कर आती है, पुनः याद आती है, तो आप वहां पर क्या कर सकते हैं, मान लीजिए दस सवाल आपने किए, दस सवालों के अंदर से आठ सवाल हुए, दो सवाल छोड़ दिए, उसके बाद चार पाँच छह सवाल ऐसे हैं जो अपन को नहीं आ रहे हैं, तो अपन को पहले क्या कर लेने हैं, गोले भर लेने हैं, ब्लू पेन से भरने हैं, नौ आगे से मोटा होना चाहिए ताकि गोले भरने में आसानी रहे। ये थोड़ा सा ध्यान रख लेना। मान लीजिए दूसरे गोले के अंदर बी ऑप्शन था, तीसरे के अंदर ए था, चौथा हमने किया नहीं, पांचवें के अंदर सी था। तो अब ये जो तीसरा के बाद चौथा सवाल है, इसके ऊपर ध्यान रखिएगा। पेपर के अंदर आपको ऐसे गोला बना देना है ताकि देखो लास्ट में क्या होता है पता है आपको, अपन को ये नहीं पता चलता मैंने छोड़ कौन सा दिया है, क्योंकि यह ओएमआर के अंदर कभी इधर कभी इधर कभी इधर, क्योंकि आपको पता एक सवाल भी यदि आपने नॉट अटेम्प्टेड के अंदर पांचवा गोला भी नहीं भरा ना तो भी वन थर्ड negative marking है। यानी गलत होने से ज्यादा ये डर है कि आपका नॉट अटेम्प्टेड वाला कोई भी गोला खाली ना जाए। और यदि पंद्रह सवालों के अंदर आपने मान लो बीस सवाल छोड़े, बीस के अंदर आपको पांचवा गोला भरना है, पांचवा नॉट अटेम्प्टेड वाला, आपने चार सवालों के अंदर भर दिए और सोलह खाली छोड़ दिए, तो आपका पेपर ही कैंसिल हो जाएगा। तो अपन को ये छोटी छोटी मिस्टेक्स के ऊपर ध्यान देना है। और मान लीजिए जो सवाल नहीं आता है, एक बार ही उसको छोड़ दीजिए। आपका पेपर का टाइम तीन घंटा दस मिनट नहीं है, इस बात को ध्यान रखिएगा। कई बार अपन लोग क्या है, कई टीचर्स भी ऐसे कहते हैं तीन घंटा दस मिनट है, मैं आपको कह रहा हूं पेपर का टाइम केवल तीन घंटे ही है, दस मिनट आपको पांच ऑप्शन के लिए दिए जा रहे हैं। इस बात को अभी से सेट करोगे तब होगा। आप सोचोगे दस मिनट के अंदर मैं गोले भी भरूंगा पांच ऑप्शन भी भरूंगा, सबसे बड़ी मूर्खता हो सकती है। इसीलिए पांचवें गोले के ऊपर अपन को ध्यान देना है और आपको सवाल नहीं आ रहे हैं उसके ऊपर इस तरह की मार्किंग करनी है। सबसे पहले मैंने बताया है जो सवाल हो गया उसके ऊपर इस तरह का क्लिक करना है।
जिस सवाल के अंदर आपको दो में से कंफ्यूजन है तो आपको इस तरह का स्टार लगाना है। यदि आपको बिल्कुल ही नहीं आ रहा तो इस तरह का गोला लगाना है, जिसके बारे में आप बाद में सोचेंगे इसके लिए हैश लगाना है। और जिन सवालों का गोला भर दिया है उसके ऊपर इस तरह का डबल टिक करना है कि भाई मैंने गोला भर दिया है। गोले भरते समय आपको विशेष ध्यान रखना है, बढ़िया तरीके से एग्जाम दे के आना है, कोई दिक्कत नहीं होगी, आप सभी विजयी होंगे। और ये जो हमारी टेस्ट सीरीज है उसके लिए Pratigya Classes Jodhpur का एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिएगा। चैनल अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो, और वीडियो अभी तक भी शेयर नहीं कर रहे हो कर दो भाई, अच्छा लगेगा हमें भी और आपको भी। धन्यवाद।